Welcome to Technik Classes. Concept at your tips class 10 reactivity series. Reactivity series एक सीरीज है जो हमें किसी भी मेटल के रिएक्टिव होने या ना होने के बारे में बताती है। रिएक्टिविटी का मतलब है कि कोई मेटल किसी दूसरे एलिमेंट के साथ कोई रिएक्शन करने की कितनी ताकत रखता है। जो एलिमेंट जितना ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो उतना ही ज़्यादा रिएक्शन भी देगा। कोई भी एलिमेंट कितना रिएक्टिव है वो उसके आउटरमोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन डिसाइड करते हैं। मतलब जो एलिमेंट इलेक्ट्रॉन जल्दी दे सकता है या फिर ले सकता है वो ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। चलिए अब नज़र डालते हैं reactivity series पर। reactivity series के टॉप पर सबसे ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट होता है और जैसे जैसे हम सीरीज़ में नीचे आते हैं रिएक्टिविटी कम होती जाती है। reactivity series हमें यह भी बताती है कि किसी रिएक्शन में कौन सा एलिमेंट किसको डिस्प्लेस करेगा। जो एलिमेंट टॉप पर है reactivity series के वो नीचे वाले एलिमेंट को डिस्प्लेस कर सकता है। जैसे NaOH और HCl की रिएक्शन कराएं तो Na H के ऊपर होता है और इसी वजह से वो HCl में से H अलग कर उसकी जगह ले लेता है। आपको रिएक्शन स्क्रीन पर दिख रही है। पॉलीएटॉमिक कंपाउंड जैसे कि OH और SO4 series में नीचे आते हैं, हाइड्रोजन के नीचे रखा गया है इनको। ये इतने रिएक्टिव नहीं होते हैं। reactivity series कुछ इस तरह से है। ली का बाकाना मग अलमंजन कर फेकड़ कोनी सन पबह Q C U H G H G P T A U. इसको इस तरह से प्रोनाउंस करके याद किया जा सकता है। आप reactivity series को स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसको नोट डाउन कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। लिथियम सबसे ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट है। ये सीरीज हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट रिएक्ट करवा कर बनाई जाती है, इसलिए हाइड्रोजन इस सीरीज का बेसिस माना जाता है। So thank you guys, please like it, share it with your friends, comment your views and don't forget to subscribe it for future videos.